जब कुछ पेट भर के मज़ेदार खाना हो तो आज मैं आपके लिए बेहद मज़ेदार, टेस्टी और हेल्दी रेसिपी लेकर के आई हूँ। यकीन मानिए, एक बार बनाने के बाद बार बार बनाएँगे। दो हमने मीडियम साइज़ की प्याज ली है, जिसको हमने लंबाई में पतला पतला काट लिया है और इसको हाथों से मसल करके हम अलग अलग कर लेंगे ताकि प्याज की पेटल्स अलग अलग हो जाएँ। एक हमने यहाँ पर पैन लिया है, इसमें हम तेल डालेंगे और तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा, इसमें हम प्याज को डाल करके सुनहरा होने तक तल लेंगे। जैसे हम लोग बिरयानी के लिए फ्राइड ऑनियन बनाते हैं, बस उसी तरह से फ्राइड ऑनियन बना करके तैयार कर लेंगे, इसको अलग निकाल लेते हैं। एक हमने यहाँ पर मिक्सिंग बोल लिया है, इसमें हमने तीन चार साबुत लाल मिर्चें ले ली हैं। ये मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं है, इसलिए मैं ज़्यादा ले रही हूँ। स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डालेंगे। मिर्च को अच्छे से हम क्रश कर देंगे ताकि बढ़िया से इसके रेड चिली फ्लेक्स बन करके तैयार हो जाएँ। दोनों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं मिर्च और नमक को। अब हमने जो फ्राइड ऑनियन बनाई थी, इस फ्राइड ऑनियन को भी हम इसमें डाल देंगे और इनको भी हम अच्छे से मिक्सअप कर लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने लिया है एक बड़े साइज़ का उबला हुआ आलू। तो इस आलू को हम कद्दूकस करके डालेंगे। आप चाहे तो हाथों की मदद से मैश करके भी डाल सकते हैं, लेकिन गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, थोड़ा सा ऑरिगेनो डालेंगे। ऑरिगेनो नहीं है तो चाट मसाला आप यहाँ पर डाल सकते हैं। एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डालेंगे, सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए, हमारी जो आलू की चटपटी मज़ेदार फिलिंग है बन करके बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब यहाँ पर मैंने ली है रोटी, तो ये ताज़ी रोटियाँ हैं, आप यहाँ पर बची हुई रोटियों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो स्पेशली बच्चों को देना हो तो ये रेसिपी बेस्ट रहेगी और बच्चे क्या बड़े तक मांग मांग करके खाएँगे। रोटी के ऊपर हमने थोड़ा सा टोमेटो केचप लिया है, इसको हम पूरी रोटी में अच्छे से स्प्रेड कर देते हैं। अब यहाँ पर मैंने लिया है चीज़, चीज़ को हमने ग्रेट कर लिया है। आप कोई भी चीज़ यहाँ पर यूज कर सकते हैं। चीज़ को हम आधे पार्ट में अच्छे से फैला देते हैं। अब हमने जो आलू की फिलिंग बनाई थी, इसको हम स्पून की हेल्प से चीज़ के ऊपर फैलाएँगे। तो इन सभी चीज़ों को हमें रोटी के आधे हिस्से में ही फैलाना है। हमने आलू की फिलिंग फैला दी है, ऊपर से फिर से हम थोड़ा सा चीज़ डालेंगे। अब हम रोटी को फोल्ड कर देंगे। तो ये हमारा रोटी का टाकोस बन करके तैयार है। टाकोस एक मैक्सिकन डिश होती है जो कि बहुत ही ज़्यादा सुपर टेस्टी होती है, लेकिन यहाँ पर हमने अलग से किसी सीड का इस्तेमाल नहीं किया है, हम सीधे इसको रोटी में ही बनाएँगे। तो इसी तरह से हम दूसरा टाकोस बना करके भी तैयार कर लेते हैं। तो लीजिए, दोनों ही रोटी के टाकोस रेडी हैं। अब हमने जिस पैन में तेल में प्याज को फ्राई किया था, उसी तेल में हम इन टाकोस को तलेंगे। आप यहाँ पर तेल की जगह घी या बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मैं तो कहूँगी आप घी और बटर का इस्तेमाल ही करें। तो बस इसको हम तेल में रखेंगे, लिड से कवर कर देंगे, दो मिनट के लिए नीचे की तरफ सिकने देंगे। क्योंकि हमने इसमें चीज़ डाला है इसलिए हमें इनको लो फ्लेम पर ही तलना है। नीचे की तरफ़ ये सुनहरे हो जाएँगे तो इनको हम पलट लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा इनका कलर आ गया है और रोटी बहुत ही क्रिस्पी हो गई है। तो फिर से हम इसको लिड से कवर कर देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए फिर से सिकने देंगे। दो मिनट बाद आप देख सकते हैं दोनों ही तरफ़ से जो रोटी टाकोज हैं सिक करके बहुत अच्छे से तैयार हो चुके हैं। तो मैं आपको पलट करके भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया तरीके से सिके हैं तो इनको हम अलग निकाल लेते हैं। तो लीजिए, तैयार है हमारी रोटी टाकोस। बहुत ही मज़ेदार डिश है फ्रेंड्स। इससे आपका पेट तो भरेगा ही भरेगा और स्वाद तो इतना ज़बरदस्त मिलेगा कि आप भूल ही नहीं पाएँगे। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। I hope आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अपने अगली रेसिपी में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।